हेलो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में सिर्फ दस ही फैक्ट जो है वो कवर करने वाले हैं जो एमपी से रिलेटेड हैं या फिर केंद्र से या आ, से जो रिलेटेड करंट अफेयर हैं, जो कि आने वाली जो जितनी भी इम्पोर्टेंट परीक्षाएँ हैं Madhya Pradesh से रिलेटेड उन सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे फर्स्ट हम हनी टेस्टिंग लैब से स्टार्ट कर रहे हैं। ये जो लैब है ये Madhya Pradesh की पहली हनी टेस्टिंग लैब है। हनी टेस्टिंग से आप समझ ही सकते हैं कि ये क्या है। ये एक्चुअली एक इसका जो हनी टेस्टिंग का जो या शहद का जो उत्पादन का संबंध जो है वो है मीठी क्रांति से। तो ये जो है मीठी क्रांति से इसका संबंध है, ठीक है। और ये Madhya Pradesh की पहली हनी टेस्टिंग लैब है जो कि दमोह ज़िले में है। इसका उद्घाटन जो है वो केंद्रीय मंत्री जो है नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा हुआ है और संचालन जो है कृषि विज्ञान केंद्र द्वारा किया जाएगा। तो देखिए इसका जो आप सबसे इम्पोर्टेंट तो फैक्ट यही बन गया है कि हनी टेस्टिंग लैब कहाँ पर है, शुरू की गई है। तो Madhya Pradesh की जो है पहली हनी टेस्टिंग लैब दमोह में की गई है शुरू। उसके बाद किसने शुरू की है ये हम देख लेते हैं। लगभग लगभग एक करोड़ जो है इसकी लागत है। Madhya Pradesh के अन्य ज़िलों में मधुमक्खी का पालन करने वाले किसानों की सेहत की क्वालिटी शहद की क्वालिटी का परीक्षण किया जाएगा। सेहत नहीं, शहद है ना, है ना। ये इसके लाभ है। नेक्स्ट देखते हैं हम, जैव विविधता संरक्षण, ठीक है। जैव विविधता संरक्षण में अगर हम देखें तो ये अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है हर महीने सॉरी हर वर्ष जो है 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत जो है वो 1993 से संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा की गई थी, यानी कि यूएनओ द्वारा, ठीक है। जैव विविधता के जो उद्देश्य हैं वो उद्देश्य यह है कि जो आ, सम जो जैव विविधता के मुद्दे हैं उन पर जो है समझ और जागरूकता को जो है बढ़ावा मिले, उनको बढ़ाने के का उद्देश्य से जो है 1993 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इसकी स्थापना 22 मई को की गई थी, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। इसकी इस वर्ष की जो थीम है वो है वन्य जीव संरक्षण के लिए साझेदारी, वन्य जीव संरक्षण के लिए साझेदारी। देखिए थीम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और दिवस तो बिल्कुल याद होने ही चाहिए। सारे जितने भी दिवस हैं जो आने वाले exam है उनके आगे पीछे आप देख लीजिए, तीन तीन चार चार महीने आगे के जितने भी दिवस हैं, दो महीने पहले दो महीने पीछे के जितने भी दिवस वो लगभग इम्पोर्टेंट बन जाते हैं। तो 22 मई को जो है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब से की गई थी? 1993 से।
और किसके द्वारा की गई थी? संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा। इस वर्ष की जो थीम है इसकी वो है वन्य जीव संरक्षण के लिए साझेदारी। जैव विविधता से अगर हम देखें तो पेड़ पौधे जीव जंतुओं में पाई जाने वाली अलग अलग प्रकार की विशेषताएँ जैव विविधता कहलाती है ना। ये जैव विविधता होता क्या है? जो पेड़ पौधे हैं या जीव जंतु हैं उनमें जो भी अलग अलग प्रकार की जो विशेषता पाई जाती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? जैव विविधता। जैव विविधता के अगर हम प्रकार देखें तो ये तीन टाइप की है जैव विविधता, अनुवांशिक विविधता, प्रजातीय विविधता और पारिस्थितिक विविधता। ये लगभग आप थ्री मार्किंग के हिसाब से भी लिखने के लिए इम्पोर्टेंट हो गया है ना, कि जैव विविधता के प्रकार क्या है? अनुवांशिक विविधता, प्रजाति विविधता, पारिस्थितिक विविधता। अब हम देखें तो जैव विविधता के जो संरक्षण तो भारतीय पहल कब की गई थी? और तो ये जो है जलीय परिस्थिति तंत्र के संरक्षण के लिए एक राष्ट्रीय योजना जो है आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन नियम 2017 के नियम जो है इसका आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन नियम 2017 का है, ठीक है। जैव विविधता जो है अधिनियम 2002, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, तो ये आप याद रख लीजिए। ये आप याद रख लीजिए कि जो वन्य जीव अधिनियम है वो कब का है? Nineteen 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 seventy two का जो है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है और 2002 का है जैविक विविधता अधिनियम। आप ये नियम जो है याद रख लीजिए। आर्द्र भूमि नियम कब का है? 2017 में बनाया गया, ठीक है। तीन नियम हो गए यहाँ पर आपके। यहाँ पर आपको दिवस की जानकारी मिल गई है, यहाँ पर जैव विविधता होता क्या है ये सब कुछ आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम अर्जुन राम मेघवाल। ये कौन है? अर्जुन राम मेघवाल ये होंगे नए कानून मंत्री, ठीक है। ये जो है किरण रिजिजू की जगह जो है ये अर्जुन राम मेघवाल जो है नए कानून मंत्री होंगे। अब जो मेघवाल है इनके पास जो है संस्कृति मंत्रालय, संसदीय मामलों के राज्य मंत्री का जिम्मा भी है। अब जो किरण रिजिजू है उनको पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का जिम्मा सौंपा गया है। तो ये याद रख लीजिए, अर्जुन राम मेघवाल कौन होंगे? नए कानून मंत्री। इनके बारे में और थोड़ा जान लेते हैं। अर्जुन राम मेघवाल जो है वो राजस्थान कैडर में एक आईपीएस सॉरी आईएएस अधिकारी थे। ओके, अर्जुन राम मेघवाल थे, ये भी एक आईएएस अधिकारी थे। और अर्जुन राम मेघवाल जो है बीकानेर से लगातार तीन तीसरी बार सांसद भी निर्वाचित हुए हैं। 2013 में इन्हें सर्वेश सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिला है, अर्जुन राम मेघवाल। तो इनके बारे में हमने जान लिया है कि नए कानून मंत्री होंगे नेक्स्ट किसके बाद? किरण रिजिजू के बाद। और जो है ये 2013 में इन्हें सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार भी मिल चुका है।
नेक्स्ट देखते हैं हम पीएम मित्र पार्क। ये पीएम मित्र पार्क क्या है? धार में जो है, है ना, ये एमपी के एमपी के एमपी का जीके में कवर हो रहा है करंट अफेयर में। तो धार में जो है पीएम मित्र पार्क को मंजूरी मिल गई है। इसका शुभारंभ जो है शिवराज सिंह चौहान द्वारा, इसकी घोषणा जो है वो मार्च 2023 में केंद्र सरकार द्वारा की गई थी। और इसका पूरा नाम होगा PM mega integrated textile region and apparel. पूरा नाम क्या होगा? PM mega integrated textile region and apparel. इसका उद्देश्य जो है, जो हम ये पीएम मित्र पार्क बना रहे हैं, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है भारत को वैश्विक कपड़ा दिग्गजों के बराबर खड़ा करने के दृष्टिकोण को पूरा करना। ये इसका उद्देश्य है, भारत को वैश्विक कपड़ा दिग्गजों के बराबर खड़ा करने के दृष्टिकोण को पूरा करना, ये पीएम मित्र पार्क का उद्देश्य है। एमओयू हस्ताक्षर भारत सरकार के कपड़ा मंत्रालय व प्रदेश सरकार के बीच एक एमओयू साइन हुआ है। इसके लाभ क्या क्या होंगे कि प्रदेश के युवाओं को रोजगार मिलेगा, राज्य के विकास को भी एक नई गति मिलेगी। तो पीएम मित्र पार्क हम देख लेते हैं, इसमें यही इम्पोर्टेंट यही है कि कहाँ पर है, तो ये धार में बनने वाला है ना। और इसको जो है जो 2023 में जो है केंद्र सरकार द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। सात राज्यों में जो है इस तरीके के कपड़ा पार्क जो है वो स्थापित होंगे, ये भी कहा गया। गुजरात में कहाँ कहाँ होंगे? गुजरात के नवसारी में, तेलंगाना वारंगल में, कर्नाटक कालाबुर्गी में, Madhya Pradesh धार में, महाराष्ट्र अमरावती, उत्तर प्रदेश लखनऊ, तमिलनाडु विरुधुनगर। मतलब जो केंद्र सरकार है इनके द्वारा इतने जो ये सेवन जगह हैं, जो सेवन स्टेट हैं जो जो इनमें जो है कपड़ा पार्क स्थापित होंगे, इनसे रोजगार को भी बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं ज्ञानपीठ पुरस्कार। जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है जो वो दामोदर मोजो को सत्तावन बार फिफ्टी सेवेंथ नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, है ना। इन्हें कोंकणी सहित साहित्य में, है ना, इन्होंने किस साहित्य में, किस लिटरेचर में काम किया है? कोंकणी साहित्य में। और इनको जो है सत्ता फिफ्टी सेवेंथ है ना, संतावन बार ना ज्ञानपीठ पुरस्कार दामोदर मोजो को मिला इक्कीस बाईस का। ये इक्कीस बाईस के लिए इनको सम्मानित किया गया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में हम देख लेते हैं कि क्यों दिया जाता है। ये भारतीय साहित्य के लिए दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो भारतीय साहित्य लिटरेचर में दिया जाने वाला एक सर्वोच्च पुरस्कार है। और ये किस नंबर का था? फिफ्टी सेवेंथ नंबर का था। किसको मिला है? दामोदर मोजो को। किस भाषा के लिए? कोंकणी साहित्य के लिए, ठीक है। इसकी जो शुरुआत है ज्ञानपीठ पुरस्कार की, ये सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है साहित्य के लिए। इसकी शुरुआत जो की गई थी वो 1971 में की गई थी।
और इसको जो प्रदान कर, किया जाता है वो भारतीय ज्ञानपीठ न्यास के द्वारा जो इसको प्रदान किया जाता है। भाषाएँ देखें तो आठवीं अनुसूची में उल्लेखित बाईस जो भाषाएँ हैं इनको उल्लेखित किया गया है और ग्यारह लाख इसकी राशि है। प्रथम प्राप्तकर्ता जो थे पहले वो थे शंकर कुरुप मलयालम भाषा के लिए। नेक्स्ट हम देख लें तो प्रथम महिला जो है वो आशापूर्ण देवी 1976 जो मतलब प्रथम महिला देख लेते हैं हम, है ना, और प्रथम पुरुष देख लेते हैं इसके। तो इसमें हमें काफ़ी जानकारी मिल गई है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है किस लिए दिया जाता है, कब इसकी स्थापना हुई थी 1961 में, किसके द्वारा दिया जाता है, भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा, कौन सी भाषाएँ शामिल है इसमें, जो भारत आठवीं अनुसूची में उल्लेखित जो भी बाईस भाषाएँ हैं वो इसमें शामिल। तो आपको ये भी पता पड़ गया है कि आठवीं अनुसूची में भाषाओं के बारे में दिया गया है, है ना, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ग्यारह लाख रुपए की राशि है इसमें। प्रथम प्राप्तकर्ता शंकर कुरुप थे मलयालम भाषा के लिए और महिला जो थी वो आशापूर्ण देवी थी 1976। दामोदर मोजो जो है वह कोंकणी भाषा में एक प्रसिद्ध लघु कथाकार, उपन्यासकार, आलोचक एवं और पटकथा लेखक हैं, है ना। उनके उपन्यास कार्मेलिन को 1983 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है। प्रथम अंग्रेजी भाषा में जो प्राप्त करता है वो अमिताभ घोष, एक्चुअली इसमें दिख नहीं रहा है, लेकिन अमिताभ घोष 2018 में मिला इनको। तो नेक्स्ट है हमारा नाविक उपग्रह जो कि लॉन्च हो चुका है। नाविक उपग्रह इसरो ने अपने जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, है ना, आपको पता होगा कि कितने लॉन्च व्हीकल, मतलब कौन कौन से लॉन्च व्हीकल सैटेलाइट से पहले लॉन्च व्हीकल्स कैसे बने हुए थे, सब कुछ, ठीक है। थोड़ा बहुत इसके बारे में भी आप जो कंप्यूटर है या आईटी एंड टेक्नोलॉजी वाला जो पार्ट है उसमें आप इसके बारे में पढ़ेंगे। तो जो जियो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है इसके द्वारा जो है F vehicle rocket F twelve से, है ना, एफ ट्वेल्व से नाविक उपग्रह N V S zero one को लॉन्च किया है, ठीक है। और इसका नाविक उपग्रह जो है नौवहन समूह के जो है दूसरी पीढ़ी के उपग्रहों में से पहला है। ये लॉन्च कहाँ से, स्टेशन क्या है, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। इसका लगभग वजन है दो हज़ार दो सौ बत्तीस किलोग्राम, है ना। यह इसरो का जो है 2023 के लिए चौथा लॉन्च मिशन है। कौन सा? नाविक। किससे लॉन्च किया गया है? आप बस इतनी चीज़ें याद रखिए कि किससे लॉन्च किया गया, कहाँ से किया गया, क्या नाम है इसका और कब किया गया। तो ये 2023 के लिए चौथा लॉन्च मिशन था नाविक, जो कि श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से किसके, किस लॉन्च व्हीकल के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसरो ने अपने geo synchronous satellite launch vehicle rocket से, ठीक है, एफ ट्वेल्व से। अब हम देख लेते हैं नाविक के बारे में। यह एक क्षेत्रीय नौवहन उपकरण प्रणाली है। इसका पूरा नाम जो है नाविक का नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टलेशन है, ठीक है, नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टलेशन इसका पूरा नाम है।
और I R N S S जो है Indian region navigation satellite system, जो पहले पुराना नाम था वो इसका था Indian regional navigation satellite system, जिस अभी इसका नया नाम हो गया है नाविक, ठीक है। और इसरो के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। नाविक के उपयोग हम देखें तो स्थलीय, हवाई और समुद्री नेविगेशन, आपदा प्रबंधन में, वाहन ट्रेनिंग और प्रबंधन में, ना आपदा प्रबंधन हमारा टॉपिक है उसमें मेंस में, तो वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। वाहन ट्रैकिंग और प्रबंधन के लिए मोबाइल फ़ोन के साथ एकीकरण, सटीक समय समय के लिए मानचित्रण और जियोडेटिक डाटा कैप्चर करने के, तो ये जो है नाविक के उपयोग हैं। नेक्स्ट है हमारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023। तो ये क्या है, है ना, ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये जारी किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, डब्ल्यू ई एफ द्वारा। और ये भारत का स्थान देखें हम इसमें लैंगिक समानता के मामले में जो भारत है 146 देशों में 127वें नंबर पर है। बहुत ही पीछे हमारा भारत लैंगिक समानता में, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको पता ही है एक बॉयज़ एंड गर्ल्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस किया जाता है। तो हमारा जो देश है लैंगिक समानता में 127वें नंबर पे है 146 देशों की सूची में से, और 2022 में जो है 135 नंबर पे, तो थोड़ा सा इम्प्रूव किया है। और सबसे शीर्ष पर देखें तो हम आइसलैंड है, जो कि लगातार चौदहवें साल, मतलब चौदह सालों से जो है, चौदह सालों से जो है ये फर्स्ट नंबर पे आ रहा है। कौन आ रहा है? आइसलैंड। तो सबसे फर्स्ट नंबर पे जो है आइसलैंड है, किस लिए? लैंगिक समानता में। और भारत जो है 127 नंबर पे 2023 में, और 2022 का अगर देखा जाए तो 135वें स्थान पर था। तो ये है हमारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023, है ना। इसको पहली बार जो है 2006 में जो है जारी किया गया था, और लक्ष्य है कि समय के साथ जो प्रगति के आकलन हेतु एक सुसंगत वार्षिक जो है मीट मीटिक मीटिंग पेश करना, है ना। तो ये इसका लक्ष्य है। अब देखेंगे कि प्रमुख आयाम जो इसके आर्थिक अवसर, शिक्षा, स्वास्थ्य, राजनीतिक नेतृत्व, इन सब के अकॉर्डिंग हम जो है इसको चेक करते हैं। किसको? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023। तो किस किसमें कहाँ कहाँ जो है ये सब कुछ किया गया है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यूथ फॉर लाइफ कार्यक्रम। ये जो है ये ये जो है शिवराज सिंह चौहान द्वारा 5 जून 2003, 5 जून को देखा आप पर्यावरण दिवस मनाते हैं हम 5 जून को। तो पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। तो इसका शुभारंभ जो है मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा जो है 5 जून 2023 को किया गया है। किसका शुभारंभ? यूथ फॉर लाइफ कार्यक्रम।
कहाँ से इसकी स्टार्टिंग है? रविंद्र भवन, जो कि भोपाल में पूछ लिया जाता है कि रविंद्र भवन कहाँ है। इस तरीके के क्वेश्चंस जो है पीएससी हमेशा पूछती है। तो रविंद्र भवन जो भोपाल में स्थित है। इसका उपलक्ष्य जो है, उपलक्ष्य किस उपलक्ष्य में किया गया है? ये विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर, मतलब पाँच जून को जो है आपको बताया ही है विश्व पर्यावरण दिवस होता है, तो इसके उपलक्ष्य पे जो है यूथ फॉर लाइफ कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। अब हम इसमें देख लें तो एमपी के जो सात स्मार्ट शहर हैं, भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, सतना और सागर में जो क्लाइमेट एक्शन प्लान है इसके लिए जो है वो बनेगा। ये लास्ट ही है हमारा नाइन्थ नंबर का टॉपिक, तो हम यहाँ पर दस टॉपिक लगभग कवर कर चुके हैं। और रामसर जो है वेटलैंड साइट प्रमाण पत्रों एवं वार्षिक पर्यावरण पुरस्कार वितरण भी किया गया इसमें। सीएम ने लोगों से पौधारोपण के लिए अपील की। हमें पता ही है हमारे यहाँ जो है एक पौधारोपण का कार्यक्रम भी चल रहा है, ठीक है, जिसमें सीएम शिवराज सिंह चौहान हर दिन एक पौधा भी लगा रहे हैं और आप लोग भी लगाइए पौधा, तो लगाना एक अच्छी ही बात है, है ना। अगर ऑक्सीजन होगी तो ही हम सांस ले पाएंगे, वैसे भी पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो लाइफ वॉलंटियर्स के रूप में युवा फौज तैयार होगी, ठीक है। इस तरीके की जो पहल जो है शिवराज सिंह चौहान के द्वारा की गई है, यूथ फॉर लाइफ कार्यक्रम। तो ये तो थी हमारी कुछ चीज़ें। इसमें मेरा वही ये स्वामित्व योजना छूट गया है, ठीक है। स्वामित्व वही मुझे लगा, स्वामित्व योजना क्या है एक्चुअली? स्वामित्व योजना एक संपत्ति सर्वेक्षण कार्यक्रम है, है ना। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि स्वामित्व योजना कब शुरू गई थी, है क्या, वैसे भी इस तरीके के क्वेश्चन आते ही हैं, तीन चार चीज़ें दे दी जाती हैं, पूछ लिया जाता है इसमें से क्या सही है क्या गलत है, है ना। तो ये जो है एक सर्वेक्षण कार्यक्रम है, स्वामित्व योजना एक सर्वे संपत्ति सर्वेक्षण कार्यक्रम है। इसका अर्थ जो है, स्वामित्व का अर्थ क्या है? गांवों की आबादी का सर्वेक्षण और ग्राम क्षेत्र में सुधार प्रौद्योगिकी के स्थान साथ मानचित्रण, है ना। स्वामित्व, गांवों की आबादी का सर्वेक्षण और ग्राम क्षेत्र में सुधार प्रौद्योगिकी के साथ मानचित्रण। इसकी शुरुआत जो की गई थी चौबीस अप्रैल 2020 प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा की गई थी, 2020 में की गई थी। उद्देश्य इसका यह है कि वित्तीय तरलता को बढ़ावा देते हुए सटीक भूमि रिकॉर्ड प्रदान करके संपत्ति विवादों को जो है कम करना। इसकी जो नोडल एजेंसी है वो है केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय। 2021 से 2025 तक देश भर के लगभग जो है 6.62 लाख गांवों का सर्वेक्षण किया जाएगा। इसके अंतर्गत संपत्ति डेटा एकत्र करने के लिए ड्रोन सहित विभिन्न तकनीकों का उपयोग किया जाएगा। इसमें महाराष्ट्र, कर्नाटक, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, Madhya Pradesh, पंजाब और राजस्थान के चुनिंदा गाँव में लागू किया जाएगा। तो ये जो है इतने गाँव में जो है लागू किया जाएगा स्वामित्व योजना को। कब स्टार्टिंग किया गया था? चौबीस अप्रैल 2020 को। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा।
ठीक है, ये क्या है कि संपत्ति सर्वेक्षण कार्यक्रम और इसको किस किस तकनीकों के द्वारा किया जाएगा, ड्रोन के साथ भी इसका किया जाएगा सर्वेक्षण ना। 2021 से 25 तक के जो देश भर के लगभग 6.62 लाख गाँवों का जो है इसमें सर्वेक्षण किया जाएगा। स्वामित्व योजना इसमें विशेष देख लें हम, स्वामित्व योजना के क्रियान्वयन में Madhya Pradesh का प्रथम स्थान है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई कि स्वामित्व योजना के क्रियान्वयन में Madhya Pradesh का कौन सा स्थान है, तो ये इसका Madhya Pradesh का जो स्थान है वो फर्स्ट है। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। Madhya Pradesh में जो है उन्नीस लाख बारह हज़ार लोगों को उनकी संपत्ति पर कानूनी हक मिला है। तो ये तो हो गया हमारा एमपी का डिटेल। कुछ एमपी के भी हैं, कुछ केंद्र के भी हैं और current affairs के से रिलेटेड चीज़ें हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है इसके अंदर। तो आप लोग प्लीज़ इसको वीडियो को पूरा देख लीजिए ला और इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और कोई मिस्टेक्स है या कुछ है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.